नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आज हम सॉल्व करेंगे अपने फिफ्थ चैप्टर यानी कि द्रव्य की अवस्थाएँ। इससे रिलेटेड कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को जो कि हमारे पेपर में पूछे जा सकते हैं और पूरा चैप्टर पढ़ लेने के बाद हमें ये क्वेश्चंस आने भी चाहिए, ठीक है? तो इसमें जो फ़र्स्ट क्वेश्चन है वो है कि चार्ल्स के नियम के आधार पर समझाइए कि न्यूनतम संभव ताप माइनस टू सेवेंटी डिग्री सेल्सियस होता है। तो सबसे पहली बात तो इसमें हमें ये पता होना चाहिए कि जो माइनस टू सेवेंटी डिग्री सेल्सियस ताप होता है, उसी को ज़ीरो केल्विन ताप भी बोला जाता है। और इस टेम्परेचर को बोला जाता है परम शून्य ताप या फिर एब्सोल्यूट टेम्परेचर, ठीक है? तो इस टेम्परेचर से कम तापमान पर, यहाँ पर लिख लेते हैं, इससे कम ताप पर जो गैस होती है वो नहीं पाई जाती है, उसका कोई अस्तित्व नहीं रहता है। और ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि इस टेम्परेचर से कम टेम्परेचर पर जो गैस होती है वो बदल जाती है किसमें? द्रव में, ठीक है? तो इसीलिए इस टेम्परेचर को ही क्या बोला जाता है? न्यूनतम संभव ताप। किसके अकॉर्डिंग? चार्ल्स के नियम के अकॉर्डिंग, जो कि एक गैस लॉ होता है, ठीक है? तो जब इस टेम्परेचर से कम टेम्परेचर पर गैस का कोई अस्तित्व ही नहीं है तो इसीलिए ये ताप क्या है? न्यूनतम संभव ताप है। किसके लिए? गैस के लिए, ठीक है?
नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो अगला प्रश्न है कि 31.1 डिग्री सेल्सियस या फिर 31.1 डिग्री सेल्सियस तथा एक बार दाब पर 8.8 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड द्वारा घेरे गए आयतन की गणना कीजिए, जहाँ पर आपको यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट या फिर सार्वत्रिक गैस नियतांक का मान दिया गया है 0.083 बार लीटर प्रति मोल। तो देखिए हमें गणना किसकी करनी है? आयतन की यानी कि वॉल्यूम की। आइडियल गैस इक्वेशन क्या होती है? P V equals to N R T, ठीक है। तो अब इस इक्वेशन में देखिए कि कौन कौन से जो टर्म्स है उनकी वैल्यूज हमें मालूम है और कौन से टर्म्स की नहीं मालूम है। जिसकी नहीं मालूम है उसकी हमें ज्ञात करनी पड़ेगी इन सारी वैल्यूज के माध्यम से, ठीक है। तो देखिए प्रेशर, प्रेशर की वैल्यू हमें दी गई है एक बार दाब, ठीक है। V यानी कि वॉल्यूम जो कि हमें ज्ञात करना है, स्मॉल एन यानी कि गैस में उपस्थित मोलों की संख्या या फिर गैस की मात्रा, ये हमको नहीं दिया गया है। आर की वैल्यू हमें गिवन है, टी यानी कि टेम्परेचर ये भी हमें दिया गया है 31.1 डिग्री सेल्सियस। तो सबसे पहले तो हम इन्हें नोट करते हैं हमें क्या-क्या दिया गया है। तो 31.1 डिग्री सेल्सियस हमें इसे केल्विन में चेंज कर लेना चाहिए। तो टेम्परेचर T इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, 273 प्लस 31.1 और ये बदल जाएगा किसमें, केल्विन में। जब आप इसे जोड़ देंगे तो ये आ जाएगा 304.1 केल्विन। प्रेशर यानी कि दाब, इसका मान हमें कितना दिया गया है, एक बार, ठीक है। यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट यानी कि आर, इसकी वैल्यू भी हमको दी गई है, कितनी दी गई है, 0.083 बार लीटर प्रति मोल, ठीक है। हमको ज्ञात अब क्या करना है, हमें ज्ञात करना है स्मॉल एन का मान यानी कि गैस में उपस्थित मोलों की संख्या, और वो कैसे ज्ञात होगा, तो मोलों की संख्या बराबर होती है किसके, जो भी गैस है उसका द्रव्यमान अपॉन मोलर द्रव्यमान के। तो यहाँ पर क्वेश्चन में क्या गिवन है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस, तो उसके लिए जो मोलों की संख्या है वो कैसे ज्ञात होगी, कार्बन डाइऑक्साइड का द्रव्यमान, ठीक है, अपॉन मोलर द्रव्यमान, ठीक है। तो ये तो हो गया फॉर्मूला एन का मान ज्ञात करने के लिए। अब वैल्यूज हमें पुट करनी है। तो कार्बन डाइऑक्साइड का द्रव्यमान कितना दिया गया है, ये दिया गया है 8.8 ग्राम, ठीक है। तो इसको यहाँ पे फॉर्मूले में लिख दीजिए 8.8 ग्राम अपॉन मोलर द्रव्यमान कार्बन डाइऑक्साइड के लिए कैसे ज्ञात करेंगे, तो कार्बन के एक परमाणु का द्रव्यमान कितना होता है, ये होता है 12 ग्राम प्रति मोल प्लस ऑक्सीजन के एक परमाणु का द्रव्यमान 16 ग्राम प्रति मोल, दो परमाणु हैं तो कितना हो जाएगा 32 ग्राम प्रति मोल, और ये इक्वल्स टू आ जाएगा 8.8 अपॉन 44।
क्या हो जाएगा इसकी यूनिट? मोल्स में इसको लिख लेंगे, ठीक है, क्योंकि ये मोलों की संख्या है तो बराबर इसको डिवाइड जब आप लोग करेंगे ये आ जाएगा 0.2 मोल। अब इस इक्वेशन में देखिए हमें P का मान पता है, N का मान हमने ज्ञात कर लिया, R का मान हमें पता है, T का मान भी ज्ञात हो चुका है। अब हमें इसमें पुट कर देना है वैल्यूज और V का मान हमको मिल जाएगा। तो यहाँ पर इसको अगर V के फॉर्म में लिखेंगे तो V equals to N R T upon P। अब वैल्यूज पुट कर दीजिए तो N का मान कितना है 0.2 मोल इनटू R की वैल्यू कितनी है तो 0.083 बार लीटर प्रति मोल इनटू टेम्परेचर का मान कितना है 304.1 केल्विन या फिर 304.1 केल्विन अपॉन प्रेशर यानी कि दाब, इसके लिए कितनी वैल्यू दे रखी है एक बार, ठीक है। तो डिवाइड में तो वन है, तो यहाँ पर बिल्कुल भी टफ कैलकुलेशन है नहीं, बस आपने क्या करना है 0.2 को मल्टीप्लाई करना है 0.083 से और फिर जो भी नंबर आएगा उसको मल्टीप्लाई कर देंगे 304.1 से। तो यहाँ पर जो वॉल्यूम आ जाएगा या फिर आयतन आ जाएगा जो कि क्वेश्चन में पूछा गया है वो हो जाता है 5.048 लीटर, ठीक है। तो क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया था, आयतन पूछा गया था, CO2 द्वारा घेरा गया, ठीक है, और वो हमने ज्ञात कर लिया 5.048 लीटर के फॉर्म में। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1.4 ग्राम डाई नाइट्रोजन गैस में उपस्थित कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या की गणना कीजिए। अब बताइए जो डाई नाइट्रोजन है उसका आणविक द्रव्यमान या फिर मॉलिक्यूलर मास कितना होगा। देखिए नाइट्रोजन के एक परमाणु का द्रव्यमान होता है सात ग्राम, ठीक है। तो अगर दो परमाणु है नाइट्रोजन का तो उनका आणविक द्रव्यमान या फिर नाइट्रोजन के एक अणु का जो द्रव्यमान होगा या फिर डाई नाइट्रोजन कह सकते हैं उसका जो द्रव्यमान होगा या मास होगा वो हो जाएगा 28 ग्राम, ठीक है। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि 28 ग्राम नाइट्रोजन में जो अणु होंगे वो कितने होंगे, तो आप क्या बोलेंगे, आप बोलेंगे 6.022 into ten to the power 23 अणु, ठीक है। एक मोल में इतने ही तो अणु होते हैं या इतने ही तो कण होते हैं, एवोगैड्रो संख्या या अवोगाद्रो नंबर।
और उसी प्रकार से क्वेश्चन में क्या दिया गया है? 1.4 ग्राम डाई नाइट्रोजन। तो 1.4 ग्राम डाई नाइट्रोजन में जो अणु होंगे वो कितने हो जाएंगे? 6.022 into ten to the power 23 into 1.4 gram upon 28 gram. जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 3.011 into ten to the power 22 अणु। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब देखिए जो नाइट्रोजन होता है उसकी परमाणु संख्या कितनी होती है, तो नाइट्रोजन की परमाणु संख्या होती है 7। ठीक है, तो जो डाई नाइट्रोजन है यानी कि जो N2 अणु है वो कितने इलेक्ट्रॉन्स रखेगा? परमाणु संख्या 7 है, यानी कि इसके उदासीन परमाणु के पास में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? 7 ही तो इलेक्ट्रॉन्स है, है ना। तो अगर दो नाइट्रोजन के परमाणुओं से मिलकर एक अणु बन रहा है, एक मॉलिक्यूल बन रहा है, तो वो कितने इलेक्ट्रॉन्स रखेगा? तो वो रखेगा सेवन इंटू टू इलेक्ट्रॉन्स, यानी कि 14 इलेक्ट्रॉन्स। अब यहाँ पर देखिए कितने अणु हैं, तो नाइट्रोजन के हैं 3.011 into ten to the power 22 अणु। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं कि डाई नाइट्रोजन के 3.011 into ten to the power 22 अणु में कितने इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे? तो आप क्या करेंगे, बस मल्टीप्लिकेशन ही तो करना है। यहाँ पर कितने थे, 14 थे, तो 14 into 3.011 into ten to the power 22 electrons. ठीक है, जब आप इसको गुणा करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 4.215 into ten to the power 23 electrons. ठीक है, ये क्वेश्चन भी हमारा हो गया सॉल्व। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन है कि 35 डिग्री सेल्सियस ताप तथा 1.2 बार दाब पर 120 मिलीलीटर धारिता वाले पात्र में गैस की निश्चित मात्रा भरी गई है। यदि 35 डिग्री सेल्सियस पर गैस को 180 मिलीलीटर धारिता वाले फ्लास्क में स्थानांतरित किया जाता है या रख दिया जाता है तो गैस का दाब कितना होगा? तो इस क्वेश्चन में हमको क्या-क्या गिवन है पहले तो वो लिख लेते हैं। सबसे पहले 1.2 बार यानी कि दाब दिया गया है, जिसे हम क्या बोलेंगे, P1 equals to 1.2 बार। ठीक है, दूसरा वॉल्यूम हमको दिया गया है। देखिए टेम्परेचर तो क्या है, स्थिर रखा गया है, कांस्टेंट रखा गया है। ठीक है, तो उसे लिखने की जरूरत नहीं है। वॉल्यूम V1 हमको दिया गया है, तो V1 equals to 120 मिलीलीटर। हमें V2 दिया गया है, यानी कि 180 मिलीलीटर। हमें ज्ञात क्या करना है? हमें ज्ञात करना है P2 का मान। जब इस गैस को 180 मिलीलीटर धारिता या फिर आयतन वाले कंटेनर में डाल दिया गया है, ठीक है, तो तब इसका दाब हमें ज्ञात करना है, यानी कि P2 का मान हमें ज्ञात करना है। अब हमें मालूम है बॉयल का नियम या फिर बॉयल्स लॉ हमने पढ़ा है, जो कि क्या होता है, P1 V1 equals to P2 V2। तो ब्रैकेट में हम क्या लिख सकते हैं, बॉयल का नियम या फिर बॉयल्स लॉ, ठीक है। अब इसमें वैल्यूज पुट करनी है और P2 का मान हमें ज्ञात करना है। तो यहाँ से पहले तो P2 के फॉर्म में इसको लिख लेते हैं, P2 equals to P1 V1 upon V2, ठीक है। वैल्यूज पुट कर लीजिए, तो देखिए P1 की जगह पर 1.2 बार इंटू V1 की जगह पर 120 मिलीलीटर अपॉन V2 की जगह पर क्या आ जाएगा, 180 मिलीलीटर। अब इसको क्या करना है, आपने गुणा करना है पहले जो न्यूमरेटर में है और उनको डिवाइड कर देना है 180 से, ठीक है। तो करते हैं इसको सॉल्व, और इसको जब हम कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ से P2 का मान आ जाएगा 0.8 बार, ठीक है। हमें क्या ज्ञात करना था कि जब हमने 35 डिग्री सेल्सियस ताप या फिर टेम्परेचर पर जो कोई गैस थी वो एक 120 मिलीलीटर धारिता या फिर आयतन वाले पात्र में थी या कंटेनर में थी, और तब उसका दाब कितना था, 1.2 बार। जब उसे हमने पलट दिया है या फिर स्थानांतरित कर दिया है या फिर ट्रांसफर कर दिया है एक 180 मिलीलीटर आयतन वाले फ्लास्क या फिर कंटेनर में, तो तब उस गैस का दाब कितना हो जाना चाहिए, 0.8 बार। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो अगला क्वेश्चन है कि 0 डिग्री सेल्सियस ताप तथा 2 बार दाब पर किसी गैस के ऑक्साइड का घनत्व 5 बार दाब पर डाइनाइट्रोजन के घनत्व के समान है। तो अणुभार का मतलब है कि यहाँ पर आपको मोलर मास या फिर m की वैल्यू ज्ञात करनी है। अब बताइए कि जो डेंसिटी या फिर घनत्व होता है उसके और मोलर मास के बीच में क्या संबंध होता है। तो ये हमने चैप्टर में किया था कि जो गैस का घनत्व होता है जिसे हम D से प्रदर्शित करते हैं या शो करते हैं, ठीक है। तो हमने लिख लिया D equals to P M upon R into T।
ठीक है? तो देखिए m क्या है? मोलर मास, T क्या है? टेम्परेचर, R क्या है? यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट और P क्या है? प्रेशर है। ठीक है? P की वैल्यू हमें दोनों के लिए ही दी गई है है ना? नाइट्रोजन के लिए कितनी दी गई है? पाँच बार और गैसीय ऑक्साइड के लिए कितनी दी गई है? दो बार दी गई है। तो इनको अलग अलग करके ज्ञात करते हैं। सबसे पहले देखते हैं नाइट्रोजन के लिए। तो नाइट्रोजन के लिए जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो प्रेशर है या फिर P है, उसका मान कितना दिया गया है? उसका मान है पाँच बार, ठीक है? और जो नाइट्रोजन का मोलर मास हो जाएगा वो कितना हो जाएगा? नाइट्रोजन गैस यानी कि N2 अणु, ठीक है? तो दो नाइट्रोजन के परमाणु हैं तो इसके लिए जो मोलर मास हो जाएगा वो हो जाएगा 14 इंटू टू है ना? क्योंकि नाइट्रोजन के एक परमाणु का द्रव्यमान कितना होता है? 14 ग्राम प्रति मोल। तो दो परमाणुओं का जो अणु बनेगा उससे, उसका क्या हो जाएगा? 28 ग्राम प्रति मोल, ठीक है? अब देखिए इसके लिए जो डेंसिटी आ जाएगी, यानी कि डी एन टू करके लिख लेते हैं, equals to P M upon R into T हो जाएगा। इक्वल्स टू पी की जगह पर वैल्यू पुट कर दीजिए तो कितना आ गया? पाँच बार गुणा एम की वैल्यू कितनी है? 28 ग्राम प्रति मोल, ठीक है, अपॉन आर इंटू टी को हम लोग ऐसे ही रहने देते हैं। दूसरा देखिए, जो गैसीय ऑक्साइड के लिए हमें क्या दिया गया है? प्रेशर का मान दिया गया है, यानी कि दाब दिया गया है, वो कितना है? वो है दो बार। तो P इक्वल्स टू कितना हो गया? दो बार, ठीक है। M की वैल्यू हमें इसके लिए ज्ञात करनी है, जो कि ज्ञात नहीं है। तो यहाँ पर अगर हम ये सेम डेंसिटी वाला फॉर्मूला लगाएँगे तो यहाँ पर लिख लेते हैं डी ऑक्साइड, ठीक है, ये बराबर किसकी हो जाएगा? P का मान हम लोग यहाँ पर पुट कर देते हैं, कितना है? दो बार गुणा किसके? M upon R into T, ठीक है। इतना क्वेश्चन हो गया सॉल्व। अब देखिए बीच में डाल देते हैं एक लाइन और आगे का क्वेश्चन इधर साइड पर सॉल्व कर लेते हैं। तो अब हमें यहाँ पर क्या दिया गया है कि इन दोनों की ही घनत्व समान है, यानी कि डाइनाइट्रोजन और जो गैसीय ऑक्साइड है उसका घनत्व एक जैसा है, बराबर है। तो हम लोग लिख सकते हैं कि D N two equals to D oxide, ठीक है। अब यहाँ पर भी हमने जो वैल्यूज निकाली हैं, मान लिया ये हमने लिखा था इक्वेशन नंबर वन के अकॉर्डिंग, ठीक है, और ये हमने लिखा था इक्वेशन नंबर टू के अकॉर्डिंग, तो ये दोनों ही क्या हो जाएँगे? बराबर हो जाएँगे। तो r इंटू टी तो दोनों में ही क्या है? कॉमन है और अपॉन में है, तो ये दोनों के दोनों ही टर्म्स कैंसिल हो जाएँगे और यहाँ पर क्या आ जाएगा? पाँच बार गुणा अट्ठाईस ग्राम प्रति मोल इक्वल्स टू कितना हो जाएगा? दो बार गुणा M, ठीक है? तो ये आ गया इतना। अब देखिए यहाँ से m की वैल्यू हमें पता चल जाएगी तो m इक्वल्स टू आ जाएगा यहाँ से पाँच बार गुणा 28 ग्राम प्रति मोल अपॉन कितना हो जाएगा? टू बार, ठीक है? क्योंकि हम इसको लेफ़्ट हैंड साइड पर ले आए जो यहाँ पर था। तो अब हम इस कैलकुलेशन को करेंगे और यहाँ से जो आंसर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा? 70 ग्राम प्रति मोल, ठीक है? तो हमें जो ऑक्साइड का अणुभार या फिर मोलर द्रव्यमान ज्ञात करना था वो हमने कर दिया। कितना आ गया? 70 ग्राम प्रति मोल। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन पे। तो लास्ट क्वेश्चन है कि जो वायु का गुब्बारा है, यानी कि हवा से भरा हुआ जो गुब्बारा है जैसे जैसे ऊपर उठता जाता है, आकार में बड़ा होता जाता है। इसका कारण हमको बताना है। तो हम लोगों ने इतने सारे गैस लॉज पढ़े, उसी में से इसका आंसर पता चलेगा हमें। हमने पढ़ा था बॉयल का नियम या फिर बॉयल्स लॉ, जिसके अकॉर्डिंग जो गैस का आयतन होता है वो क्या होता है? वो होता है दाब के व्युत्क्रमानुपाती। अगर टेम्परेचर को हम क्या रख देते हैं, स्थिर रख देते हैं या फिर कांस्टेंट रख देते हैं, तो उसको कैसे लिख सकते हैं? V proportional to one upon P। और यहाँ पर जो टेम्परेचर है वो क्या रहता है? स्थिर रहता है। साथ ही साथ गैस की मात्रा भी क्या होती है? निश्चित होती है, ठीक है। तो जैसे जैसे जो वायु का गुब्बारा है वो ऊपर की तरफ जाएगा, ठीक है, तो इसको लिखते हुए भी चलें ताकि हमें याद रहेगा, है ना। तो वायु का जो गुब्बारा है या फिर बलून है वो ऊपर उठने पर, तो हमने इसको इस तरीके से लिख दिया, तो क्या हो जाएगा? जो दाब है गैस का वो कम होने लगेगा। अब जब दाब कम होने लगेगा या फिर प्रेशर कम होने लगेगा तो इसका मतलब है कि जो वॉल्यूम है वो क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। यही तो बोलता है बॉयल का नियम कि जो आयतन होता है वो दाब के व्युत्क्रमानुपाती या फिर इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो दाब कम होने पर आयतन बढ़ गया और इस प्रकार से ऊपर जाने पर जो गुब्बारे का आकार है वो भी क्या हो जाता है? वो बढ़ जाता है, ठीक है। तो समझ गए, कुछ क्वेश्चंस थे जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थे। कौन से चैप्टर से रिलेटेड? फिफ्थ चैप्टर से रिलेटेड। अब आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए और इनसे ही रिलेटेड कुछ और क्वेश्चंस की भी प्रैक्टिस आप लोग कर सकते हैं और लेक्चर्स को सुनते रहिए तथा रिवीजन करते रहिए।